आज का पहला प्रश्ण है ASEAN Games 2023 में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेले में जीता है तो भारत ने अपना पहला स्वर्ण पदक जीता है निसाने बाजी में याद दखना साथी हो यह प्रश्ण आपके एक्जाम के लिए बहुत ही महत्तपुर्ण है कि ASEAN Games 2023 जो हो रहा ह इसमें भारत ने अपना स्वर्ण पदक किस खेल में जीता है तो निसाने बाची में जीता है सात्यों आई अम अभारत के लिए गैंव हमीट है एक्जाम के लिए येंगेम्स हो रहा है, ये किते नमर का हो रहा है, तो ये 19 में नमर का सात्यों हो रहा है, दूसरा प्रशन आपसे सात्यों ये बनेगा, कि ये कम से कम तक हो रहा है, तो ये जो आपका हो रहा है, ये 23 सेप्टमबर से 8 अक्टूबर तक सात्यों ये होगा, और इसमें सात्यों दोजबाहक कौन कौन से थे यह इमेज में आपको दिख रहे हैं हर्मन प्रीत सिंग जो होकी खेलते हैं पंजाब के हैं और यह है लबलीना बॉर्गोहेन जो बॉक्सर है और यह असंकी है साथियो अब साथियो हमारा यहां से अगला प्रश्ण बनता है कि पहली बार ACI गेम का अयोजन जो हुआ था वो कहा हुआ था तो नई दिल्ली में हुआ था और अगर मैं पूछो कब हुआ था तो क्या बोलोगे E emission क्याबन में हुआ था झा कर्षाई साथ्यों में फखेंब का यहाद इस वार जो इस याई के के वारे में बात करते हैं सुभांकर कांग कौंग लियान नाम दिया गया शुभांकर का और यहां इमेज में cred अब देखू साथियो यह जो ओलेंपिक होता है साथियो एसी आई खेल जो होता है साथियो यह प्रतेक चार साल बाद आयोजित होता है और चारिस खेलों में चार सो एक्यासी परतियोगिताओं होगी इस भार जिसमें 45 देशों के खिलारी सामिल होगे साथियो अगर मैं पूछओ कि 19th ACI गेम में कितने खिलारी सामिल होगे साथियो ऑर खिलारियों की स्प्रतियों कितनी होगी 481 और कितने देश के खिलारी होंगे तो 45 देश के खिलारी होगे साथियों भारत ने अब तक कितने मेडल जीते हैं यह उनीस वाले का साथ को छोर करके 672 पतक भारत ने जीता है जिसमें से 1557 पतक है 201 रजक है और 316 जो हो कान से पतक है साथियों अब देखो साथियों जो एस याई खेल है साथियों एस याई उलेंपिक परिशत के कारेवाहक अध्यक्ष कौन है यह भी महुत हैं महुत पुर् लीडर को और पीश एंड स्व mitä спокой से और से समानित किया हैी क्या क्या तो माता अम्रिता नंद मै देवी को वर्ड लीडर फॉर पीच and Secretary Award 2023 से सभानित किया गया है अब हमारा अगला प्रश्ण है हाल ही में कहा के मुख्य मंत्री नी रदूसन से निबटने के लिए 15 पॉइंट का बिंटर एक्षन प्लान तयार किया है तो दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद के जरीवाल साथी हूं आपको बताना है के मेंटर कि दिल्ली के उपरा जेपाल कौन है अब दिल्ली साथी हूं टेलिकॉम रगुलेटरी अथरिटी ऑफ इंडिया यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन बॉर्डर सुक्रेटरी फोर्स एंड बॉर्डर रोड ओगनाइशेशन साथियो ऑईल एंड नेचुरल गैस टेवर टैनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया और इंडिया फुटबॉल फेडरेशन पंजाब नैस्नल पैंक डिफेंस रिसर्च एंड डेवलेप्मेंट ओगनाइशेशन ये सभी का हिट क्वार्टर लाइट ली में है देखो कैंविरी रिजर्व पुलिस बल अर्थाद सीयार अब देखो सफदर गंज का मगवरा का नर्मान किसने करवाया सुजाओ दोलानी खिर्की मस्जित का नर्मान किसने करवाया तो गया सुर्दिन तुगलक ने साथियों करवाया देखो ही मायू का मगवरा दिल्ली में है और कुत मिनार भी दिल्ली में है इसको 1993 में और लाल किला रेड़फोर्ट को 2007 में युनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेस साइड में सामिल किया गया है साथियों रेडफोर्ट से एक ये कौन है ये बताना है आपको कमेंटर बॉक्स में साथियों अगला प्रस नमारा है हाल ही में किसने स्वक्ष रख्तदान में 20 सुभर में रिकॉर्ड बनाया है तो उत्राखंड ने साथियों स्वक्ष रख्तदान में 20 सुभर में रिकॉर्ड बनाया है अब उत्राखंड भारत या भारत का पर्थम राष्ट्री उद्यान है जिम कॉर्वेट नैस्टनल पार्क जिसका पुराना नाम क्या है है हैली नैस्टनल पार्क और नया नाम है राम गंगा नैस्टनल पार्क इसकी स्थापना हुई थी 1936 में और इस राष्ट्री उद्यान के बीचों बीच से राम गंगा नदी निकलती है अब साथियो राम गंगा नदी तो यहां से क्या प्रश्ण बनता है देखो राम गंगा नदी उतरा खंड के ननिताल के समीप से निकलती है और कनोज के पास गंगा नदी में मिल जाती है साथियो कनोज को बोलते है खुसबूओ का सहर साथियो औ गोसाइथान चोटी के सब्त कोशी से निकलती है जो नेपाल में है और कटिहार में गंगानदी में मिल जाती है जाती है तो पुछा गया है कोशी नदी बिहार के किस टिष्टिक में जागर के गंगाएं मिलती है तो कटिहार में साती है गंगोत्री राष्ट्रिय उद्यान उ तीहरी बांध पनीव सफ़ूरा, भारती पेट्रोल्युम संस्थान देरा दुन में प्रेश केंद्रिय और लिश्या 협ण जेर, क्यास में पहँ तो thank uphold cold में हैं लिपुल्यक दर्रा माना दर्रा नीति दर्रा उत्रा खंड में बद्रि नात के दायरणाथ गंगोत्री अरिदवार और मिन करूद इसना अलीज केश दर्राइण czy किला समान सरववर तक पहुंचने के लिए तिर्धक ती यात्री किस दर्रीका इस्तिमाल करते हैं साथियों, हमारा अगला प्रश्णाप का है, हाल ही में किस ने अंतराष्ट्रिय होम, टेक्स्टाइल से सिखर समेलन की मेजवानी की है, साथियों उत्तर पदेश का वारा नसी सहर साथियों, जो गंगा रिवर के किनारे हैं, यहीं पर हुआ है, अंतराष् भी गंगारी वर के किनारे है, लखनव गोमती नदी के किनारे वसा हुआ है, गोरखपुर रापती नदी के किनारे वसा हुआ है, आपको बताना है अयोध्या कौनसे डिवर के किनारे है, नवाबो का सहर बोलते है लखनव को, उत्तर भारत का मैंचेस्टर बोलते है ही महसात 5000 अगला प्रस्टर प्रस्टर पर्सुंदर वं के जलवाई प्रभब प्रभाब प्रभाब को उजागर करने के लिए भारत और कौन सा दिस्ट के लिए एक साथ नुए हुए है अब बbangonalis साथ यो हुआ भारत के साथ तो भान ऐधानी है ढाका बंगबंदु नैस्टनल इस्टिडियम ढाका में है और बंगलादेश के संसत का फूर्टीन कहा शुरू हुआ है तो बैंगलोर में उस रिवा सातियों यह बालकों के लिए हैं यह शुरू कहा हुआ हुआ है वह याद रहा ना पैंगलूर में इ 맡ंग श्रों का हिटवार्ट है कटक कमें चावल अनुशंधान संस्थान भर्ष दिल्ली सॉच ताइव का हिट्वाटर नहीं दिली में और इहम्दाबाद को भारत का माझ चेस्टर साति हो और ऐहम्दाबाद को जो सावर मती नदी के किनारे है अब फुटबाल तो फुटबॉल का जर्म हुआ इंग्लेंड ने, साथ यो इंग्लेंड के प्लान मंतरी कौन है, ये बताना है के मेंटर बॉक्स में आपको साथ ही, देखो फुटबॉल की सरवच संस्था है फीफा, फीफा का फुल फॉर्म है, फेडरेशन इंटरनेशनल डीप फुटबॉल इसका हिटक्वाटर जीवरेक सुट्जर लेंड में है, और इसकी स्थापना हुई थी 21 मई 2004 को, फीफा के परसिडेंट कौन है, तो ग्यानी एंफेंटीनो है, फीफा के परसिडेंट साथ हो कौन है, ग्यानी एंफेंटीनो, साथ ही ओ, DCM ट्रोफी, डुरंड कप, रोवर् संतोष ट्रोफी, IFA सिल्ड कप, सुबरोतो मुखरजी कप, सराचुतोष मुखरजी ट्रोफी, मडेका कप, इत्यादी का समन की स्खेल से है, तो फुटबॉल से है, फुटबॉल में होक्की में और क्रिकेट में खिलारियों की संख्या 11 होती है, रगभी फुटबॉल में 15, बेसबल, कोको में 9, जिमनास्टिक में 8, वाटर पोलो, कबड़ी और नेटबॉल में 7 होते हैं, वालीवल में 6 होते हैं, वास्कितबॉल में 5 होते हैं, परपोलो में 4 क्रियाडी होते हैं,